नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। study for civil services के ऐप से कोई भी टेस्ट सीरीज, कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ अगर आप परचेस करते हैं और उसमें कूपन कोड लगा देते हैं पेमेंट करने से पहले अप्लाई कूपन की जगह पे Gyan sir, स्मॉल लेटर में है सब बिना किसी स्पेस के, ये कूपन कोड लगा के 50% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। 31 मई तक है ये सिर्फ और सिर्फ ऐप वाले कोर्सेज में एप्लीकेबल है ये, ठीक है। तो study for civil service में कई सारी टेस्ट सीरीज हैं, यूके पीएससी है, बीपीएससी है, यूपीपीसीएस है, RO ARO है, BEO वाली है, है ना। टेस्ट पीडीएफ में कई सारी पीडीएफ होती हैं और कोर्सेज में भी कई सारे कोर्सेज, स्टडी मटेरियल और वीडियो कोर्सेज भी हैं। Uppcsc agriculture services वाला भी कोर्स है, कई सारे और कोर्स आने वाले हैं इसमें।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का study for civil services में। ये क्लास है हमारी ro aro Hindi की और ये है हिंदी का हमारा लास्ट टॉपिक। हिंदी के जो पांच टॉपिक हैं ro aro के लिए वो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और ये है इसका छठा टॉपिक जिसको हम जल्दी ही कवर कर लेंगे। ठीक है, तो टॉपिक जो है हमारा लास्ट वो है वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि। तो आज हम इसकी बात करेंगे। चलिए देखिए ज़रा, अशुद्ध भाषा लिखने का रोग दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, यानी लोग गलत शब्द लिखते हैं। वर्ण, शब्द और वाक्य पर क्रमशः विचार करने के पश्चात निबंध लेखन के अंतर्गत विद्यार्थियों द्वारा की जाने वाली मोटी मोटी अशुद्धियों पर विचार कर लेना भी आवश्यक प्रतीत होता है। अनुस्वार का प्रयोग हिंदी में जितना ही आवश्यक है उतना ही आज उसकी उपेक्षा दिखाई दे रही है। इसके अतिरिक्त ने, ने, कौमा, को आदि कारक चिन्हों के अनावश्यक तथा अन्यथा स्थान प्रयोग, अशुद्ध क्रियापदों के प्रयोग और लिंग वचन आदि की त्रुटियों से एक एक वाक्य भरे होते हैं। यही कारण है कि परीक्षाओं में निबंध के प्रश्न पत्र में विषय का निष्पादन करने पर भी विद्यार्थी अच्छे अंक अर्जित नहीं कर पाते। अतः यहाँ वाक्य रचना के मध्य में होने वाली कुछ अशुद्धियों की ओर ध्यान आकर्षित करने का प्रयास किया गया है। जैसे क्या क्या अशुद्धियाँ हैं देखिए। पहले है विभक्ति संबंधी अशुद्धि या कारक संबंधी अशुद्धि। जैसे देखो, पहले हम बात करेंगे कर्ता, जो कर्ता की विभक्ति है वो है ने, तो उसके बारे में बात करेंगे। देखो, <clears throat> सकर्मक क्रिया के सामान्य आसन्न कौमा पूर्णभूत और संदिग्ध भूत के कर्तरी वाक्य में होता है। ठीक है, देखिए सकर्मक क्रिया क्या होती है, जिनको करने के लिए कर्म की आवश्यकता होती है, जो बिना कर्म के संपन्न नहीं हो सकती, जिनमें कर्म आपको सहायक के रूप में चाहिए होगा। ठीक है, जैसे अगर मैं कह रहा हूँ मैंने मैंने जो है फल खाया, तो मेरा जो खाने का काम है वो फल के द्वारा हो रहा है, मतलब मुंह के द्वारा हो रहा है, बट फल उसमें ज़रूरी है। ठीक है, तो उसी तरीके से, या मैंने साइकिल चलाई तो साइकिल चलाने का काम जो है वो साइकिल के होने पर ही कंप्लीट होगा, बिना साइकिल के वो काम नहीं हो सकता। लेकिन अगर मैं कहूँ मैं सोया, तो सोने के लिए फिर आपको कोई विशेष चीज़ की ज़रूरत नहीं है, उसमें आप कर्म की इतनी आवश्यकता नहीं है, तो वो अकर्मक है, याद रखना।
सकर्मक क्रिया अकेली अथवा किसी संयुक्त क्रिया के पश्चात में हो, जैसे मैंने भोजन किया, ठीक, ये सामान्य भूत है। मैंने भोजन किया है, ये आसन्न भूत है। मैंने भोजन किया था, ये पूर्ण भूत है। और संभव है कि मैंने भोजन किया हो, ये संदिग्ध भूत है, इसमें पता नहीं है किया है कि नहीं किया है। अब इसमें लोग गलती कैसे करते हैं, देखो अशुद्ध प्रयोग है पिताजी मुझे कुछ रुपए दिए, ये गलत है। सही क्या होगा, पिताजी ने मुझे कुछ रुपए दिए। फिर है कौन काम किया है, ये गलत है। सही क्या होगा इसका, किसने काम किया है, ने का प्रयोग आपको यहाँ सिखाया जा रहा है। प्रधानमंत्री ने भाषण दिए थे, तो यहाँ पर होगा प्रधानमंत्री ने भाषण दिया था, ठीक। अगला है हो सकता है तुम ही यह पत्र फाड़े हो, ठीक है, ये गलत है, इसको हम किस तरीके से लिखेंगे, हो सकता है तुम ही ने ये पत्र फाड़ा हो, ठीक है। अब देखिए भाषा के अनुसार जैसे आप पूर्व में जाओगे, उत्तर प्रदेश के पूर्व में जाओगे तो वहाँ पर हो सकता है इलाहाबाद की तरफ या जो है और आगे जहाँ पर भोजपुरी भाषा का टच है यूपी में, वहाँ पर इस तरीके से बोला जाए कि तुम ही ये पत्र फाड़े हो, लोग ऐसे बोलते हैं, नॉर्मल बात है। बट हिंदी में जो है आपको मानक तरीके से लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको नए लगाना पड़ेगा। अब देखो आगे है अकर्मक क्रिया के साथ नए चिन्ह कभी प्रयोग नहीं होता। सकर्मक के साथ होगा, लेकिन अगर अकर्मक है, अकर्मक मतलब जिनके लिए कर्म इतना आवश्यक नहीं है या जिनके लिए कर्म की ज़रूरत नहीं है, वो जैसे रोना, हंसना, गाना, ठीक, तो इस तरीके से। अब देखो ये लिखा है बच्चे ने रोया, ये अशुद्ध वाक्य है, इसके स्थान पर क्या आएगा, बच्चा रोया, ने यहाँ पर अशुद्ध है। मैं, मैंने वहाँ गया था, ये गलत लिखा है, यहाँ पर क्या होगा, मैं वहाँ गया था। मोहन ने खूब हंसा, ये गलत है। अब देखिए हंसना, रोना, ये सब जो है ये अकर्मक क्रियाएं हैं, तो इसके स्थान पर क्या प्रयोग होगा, मोहन खूब हंसा। मैंने दूध पीकर स्कूल गया, ये गलत है, सही क्या होगा, मैं दूध पीकर स्कूल गया। तो इस तरीके से जो है ये काम करेगा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए कर्मकारक चिन्ह को का प्रयोग का, कॉमा के लिए, कॉमा से, कॉमा पर आदि चिन्हों के स्थान पर को का प्रयोग भूल से कर दिया जाता है। कैसे कर दिया जाता है देखते हैं जरा। जैसे देखो, महापुरुषों के उपदेशों को अपने जीवन में प्रयोग करो। अब नॉर्मल देखने पर जो है ये गलत नहीं लग रहा है, लेकिन इसमें गलती है। कहाँ गलती है? तो यहाँ पर बस एक छोटी सी गलती है जो आप अगर ध्यान दोगे तभी पकड़ पाओगे, और वो है ये कि महापुरुषों के उपदेशों का, यहाँ पर जो गलती है वो का के अंतर्गत है, ठीक है। यहाँ पर को लगा है लेकिन सही शब्द क्या होगा, को के स्थान पर का होगा। महापुरुषों के उपदेशों का, उपदेशों को नहीं, नॉर्मल आप इस गलती को नहीं पकड़ पाएंगे अगर आपको नियम नहीं पता है तो, ठीक है। जैसे अगला देखो, इस विषय में मैं आपको क्या कहूँ, ये है, इस विषय में मैं आपको क्या कहूँ, इसका जो सही इस्तेमाल होगा वो होगा ये कि इस विषय में मैं आपसे क्या कहूँ, ये होगा, ठीक है। अगला है पिताजी मुझे कुछ कपड़े ले आए, ये है, ये इसका अशुद्ध प्रयोग है, इसके स्थान पर शुद्ध क्या होगा, पिताजी मेरे लिए कुछ कपड़ा ले गए, इसका सही शब्द होगा। अगला है शालू को परीक्षा में सम्मिलित होने की इच्छा नहीं है। नॉर्मल आपको वाक्य सही लगेगा, लेकिन इसमें गलती क्या है, गलती है शालू की, इसमें को नहीं आएगा बल्कि की आएगा, तो शब्द क्या हो जाएगा, शालू की परीक्षा में सम्मिलित होने की इच्छा नहीं है, ये इसमें सही प्रयोग होगा, तो आपको ध्यान रखना है। आगे देखते हैं, आगे है संबंध कारक चिन्ह जो है, जो संबंध कारक चिन्ह है जो का है या के का प्रयोग, संबंध कारक चिन्ह का या के आदि के प्रयोग में भी त्रुटि हो जाती है। जैसे इस कार्य के विघ्न बनकर तुम आए हो, ये अशुद्ध प्रयोग है। फिर क्या शुद्ध क्या होगा, इस कार्य में, इस कार्य में विघ्न बनकर तुम आए हो, ये ये शुद्ध प्रयोग है। और इस कार्य के आप लिखोगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, इस गांव में घर घर यही दशा है, ठीक है, तो ये गलत है। सही क्या होगा, इस गांव के घर घर में यही दशा है, मैं नहीं आएगा, के आएगा। अगला है मेरा यह सुझाव तुम्हारे हित का है, ये गलत है। सही क्या होगा, मेरा यह सुझाव तुम्हारे हित के लिए है। तो इस तरीके से आपको यहाँ चीज़ों को देखना है। आगे देखते हैं, करण कारक की बात करेंगे अपादान के चिन्ह से के लिए। यह करण कारक तथा अपादान कारक दोनों का चिन्ह है। जहाँ पर जहाँ पर सहायता से कोई काम होता है और कार्य के समय दोनों वस्तुएं समीप होती हैं वहाँ करण कारक होता है, और वस्तुओं में पृथकता पाई जाए और दोनों वस्तुएं एक दूसरे से दूर रहती हैं वहाँ अपादान कारक होता है। जैसे विशाल डंडे से कुत्ते को पीटता है, अब अब डंडा जो है कुत्ते की पीठ पर पड़ रहा है तो दोनों पास ही पास है। लेकिन अगर मैं कहता हूँ कि वृक्ष से फल गिरा तो वृक्ष और फल के बीच जो संबंध है वो अपादान होगा, क्योंकि जो फल है वो वृक्ष से टूटकर गिर पड़ा है, दूर हो गया है, दूर होगा तो फिर अपादान चिन्ह का इस्तेमाल होगा। जैसे ठीक है, अब देखो जैसे पढ़ना, तृषा गुरुजी से पढ़ती है तो दोनों समीप है कि नहीं, और डरना जो है और फिर है डरना। देखिए डरने के सेंस में भी जो है हम इस्तेमाल करेंगे अपादान को। बिल्ली कुत्ते से डरती है, ये भी ध्यान रखना। निकालना या हटाना, जब हम किसी चीज़ को हटाते हैं तो भी अपादान चिन्ह का इस्तेमाल करेंगे। जैसे मकान मालिक अपने घर से किराएदारों को निकालता है, ठीक है। तुलना के सेंस में भी इसका यूज़ करते हैं, जैसे दीपा नीता से चतुर है, ठीक, यहाँ पर भी इसका इस्तेमाल करते हैं। और फिर है मैं लिखने के बाद पढ़ने में लगूंगा, यहाँ पर ये आएगा, से नहीं आएगा। मेरे विचार के अनुसार विभक्तियाँ सर्वनाम के साथ मिलाकर लिखनी चाहिए। तो इस तरीके से इनको हम देखेंगे, ठीक है। तो ये है अभी एक इस तरीके से हम इनको पढ़ेंगे। अभी ये छोटा सा वीडियो है, इसको आप देखिए, समझिए, और जल्दी ही जो है ये लास्ट टॉपिक है हमारा, तो जल्दी इसको ख़त्म करके जो है हम फिर हिंदी का रिवीजन स्टार्ट करेंगे। उम्मीद करता हूँ इसमें नई जानकारी आपको मिली होगी। तो ऐसा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता है अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।